इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है इनमें रक्त, मस्तिश्क, फेफडे, हड्यों, जोडों, मूत्रपत, पेट और आंतों के संक्रमन शामिल है इसका उप्योग यौन संचारित रोगों के इलाज के लिए भी किया जा सकता है यह संक्रमन पैदा करने वाले बैक्टीरिया के विकास को रोकता है और संक्रमन को साफ करता है यह इस दवा के उप्योग या पेट, आंत, यानि की आंत के संक्रमन के कारण होने वाले दस्त के इलाज के साथ साथ रोकने में भी मदद करता है इसे डॉक्टर द्वारा निर्धारित समय तक लें और खुराक छोड़ने से बचें यह सुनिश्चित करेगा कि सभी बैक्टीरिया मारे गए हैं और वे प्रतिरोधी नहीं बनते हैं इस दवा को अपने चिकितसक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें डोक्सीसपो कैपसूल भोजन के साथ या बिना भोजन की ये इसे लिया जा सकता है लिकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए डोक्सीसपो कैपसूल दो दवाओं का एक मिश्रन है होक्सीसाइकलिन और लैक्टोबैसिलिस Doxycycline एक एंटीबाओटिक है जो बैक्टीरिया द्वारा महत्वपून कारियों को करने के लिए आवश्यक प्रोटीन के संचलेशन को रोपकर बैक्टीरिया के विकास को रोपता है Lactobacillus एक जीवित सूक्षम जीव है जो आंट में अच्छे बैक्टीरिया के संतुलन को बहाल करता है जो एंटीबाओटिक के उप्योग से या आंतों के संक्रमन के कारण परिशान हो सकते हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन ओन ओन नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद